अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा तो थैंक्स पर ज़रूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए अब चल्दी करो नाटक कमकी कितनी गंदी पिच्चर है यह बहुत अच्छी फिल्म है चलो तो सही तुम्हे और फिल्म मी मिलें मुझे दिखाने के लिए इस फिल्मर बुराइका यह बत आयों तो मुझे और इच्छी लगती ऐसे बूतिया और डर आवनी फिल्म में तुम्हे पसंद नी है ऑज प्शंद नहीं लगता है समझे हाँ और वैसे भी नहीं आत्मा वात्मा कुछ नहीं होता है तुमसे अगर यह बोला जाये फिल्म तुम्हे अकेले देखने अगेले देख सकती हो हाँ आज जरा पास तो आओ तुम्हें पता है अंग्रेजी ओरर फिल्म के डिरेक्टर के लिए था हौरर हो या रोमांटिक हो लेकिन पैसे तो बस उलोने चाहिए सही बात है सीप नमबर क्या है अरे वो बतायो ना थोड़ा आगे चेताव दी आतंकवाद से लड़ने में हमें सही उग दें किसी भी भीड़बार वाली जगए पर अगर कोई लावारिस बड़ी चीज दखे तो तुरंत हमें सुचित करें वो लावारिस बड़ा वाहन या बैग एक बॉम भी हो सकता है फिल्म का आनद लेने से पहले अपनी सीट के निजे जरूर चेक करें हमारी थोड़ी सी समझदारी बड़े हाथसों को टास दखती है धन्यवाद वो बॉहें में से तुमारे के नीचे बम तो नहीं है मौहें तुम्हारी मजाग भी ना पिलकुल तुम्हारी तड़ा बोरींग हो गए मैं तो अच्छे नागरी का फर्स निभानी की बात कर खांगरा था तो यह तो नहीं तेखना तो मत देखो मैं देख लेता हो अब क्या ग्रें कि आपे पाणिभा आपना करें भी आपर आपना करें कि इसे की आपना साथ विलुप वाहना है अपने में कि आपने में प्रेंगे खटतों, प्रेंगे गारे से के अपने यहा है में किस तरह का बॉम हूँ अरे इस बैग में तो बॉम नहीं है तो फिर क्या है एक मुट देखते हैं अरे ये क्या सर इसी बैग में कटा हुआ हाथ है इसला शो खदम होने के बाद प्रेटर की साफसफाई नहीं करते हो क्या करवाया था सर पर उस बक्त ये बैग या नहीं था शायद शो शुरू हुने से कुछी मिनिटों पहले किसी ने रख दिया किसी ने लाश को पहले काठा है छुटी शुटी तुगडे की हैं और अब वो तुगडों को ठीकाने लगा रहा है साथ को यहाँ पर रखा है शाय शरीर का बाकि सब ही हैं कही होगा था चेक करना प्त्ष्मिला प्ताय में से bak ignored अँड प्तायोल, फम्टिए verला एक बात बताये सर, ये सिनेमा हॉल अजीब जगह नहीं लगते आपको हाथ चुपाने के लिए? हाँ सर, अक्सर खुणी जंगलों में या ऐसी कोई सुल्सान जगह पर लाश को ठिकाने लगाते हैं, ये सिनेमा हॉल के सीट के नीचे? पताने इस खुणी के दिमाग में क्या चल रहा है, ये हाथ तुमनों को कुछ अजीब नहीं लगा है? अजीब किया सर? ये जगो, आथ को काटने के बाद भी कहीं पे भी खुण का कोई निशान नहीं है, असा लगता है कि खुणी ने हाथ काटने के बाद एक्डम साफ कर दिया हैं, हाँ सर, हाथ को अच्छी से साफ किया है कि उनके एक गून भी नहीं दिख रही है, ये चक्कर कुछ और ही गलती, एक आदमी का कटावा हाथ थेटर के अंदर लाया किया है, और आप उसे गलती कह रहे हैं, हाँ, आपके थेटर के बार CCTV कैमरा लगा हुआ है, ये सर, सर, ये देखे, ये शोर शुरू होने से पले थेटर के भार का फुटेज दिखाना दर, ये सर, दिखाता हूँ अ अरे सर, ये वही वाला बैग है, जो हमें थेटर के अंदर मिला था, ये है वो आदमी, जो कटा हूँा हाथ थेटर के अंदर छोड़ की गया, जये काम करना, ये आदमी थेटर से किते मजे भार निकला, वो दिखा, वारा बजे अंदर गया और बारा बिस को बाहर? वांच मेट में अपना काम कर गया है मगर जाते जाते अपना खुब सुरत चेरा दिखा के गया है अब यह नहीं बचेगा इसके हाबा उसे लगता नहीं है गबराय हुआ है कई यह पेशेवर खोनी तो नहीं है पता चल जाएगा एक काम करो इसकी तस्वीरे हर जगा भेज दो और क्रिमिनल डेटाबेस में भी चेक कर दो आ सारूंके कुछ बच्ची दूई हाथ के साथ क्या बताया इसने कि किसका हाथ है किसने काटा इसे काटा इसे बस इस हाथ ने बताया कब पूछा जादा क्या इस हाथ ने उल्टा आपसे ही सवाल पूछ लिया आप रेड़ी और सवाल नहीं पूछा सीधे पहली पूछ डाली और कहा कि अपने आपको बहुत तीसमार रखा फ़रेंसी के एक्सपर्स समझते हो ना तो यह पहली सुलजा करके देखो ऐसे क्या पहली है डॉक्टर साब हमें भी बताईए शायद हम आपके कोई मदद कर दे हाँ जरूर दे वैसे भी आराज तारी का नहीं आई है शायद आप लोग मेरी मदद कर दे यह देखो हाथ का ये वाला हिसा यहां कलाई के पास बस ये हिस्सा अभी भी बहुत ज़्यादा नरम है सूप करके सक्त नहीं हुआ इसमें हैरानी के क्या बत है सालूंगे साब कई लोगों के हाथ नरम होते है कई यों के सक्त होते है है न रेड़े तुम मेरी बात समझ नहीं रहा देखो जब किसी इनसान का कोई अंग काट करके अलग किया जाता है तो वहां से बैते हुए खून को रोकने के लिए दिमाग एक सिगनल भेशता है ताकि वो खून बेना बंद हो जाए सूख जाए लेकिन इस हाथ में ऐसा कुछ नहीं हुआ मतलब इस इनसान के दिवाग ने कोई सिगनल दिया है बिलकुल नहीं दिया बल्कि इस हाथ की तो सारी नसें सब हड़ियां सही सलामत है कहीं से कुछ कटने का निशान नहीं है कहीं पर कोई नर्व तूटी या कटी हुई नहीं है यार यह तो कैसे कह सकता सारम के देख किसे भी इनसान का हाथ अगर काटा जाए या उखाडा जाए तो जहां से भी एक काटा गया हो या उखाडा गया हो वहाँ पर बाकी नसे या हड्डियां तो होंगी होंगी ना तुम बात बिलकुल ठीक करें रहे बस लेकिन इस हाथ में ऐसा कुछ नहीं मिला मुझे बलकि इस हाथ को देख करके लगता है कि ये हाथ किसी शरीर का इसा ही नहीं है इस हाथ की अपनी एक अलग हस्ती है अलग है ये हाथ बिलकुल डोग साब अब आप पहली आप जा रहे हैं मैंने कहाता ना देया ये बहुत टेड़ी पहली है है ना कहाता ना और बताता हूं बॉस इस हाथ को लेब में पड़े हुए पूरे पांच घंटे होगा है लेकिन इस हाथ के सडने की गती इतनी धीमी है कि आदा घंटे वाले लक्षन भी नहीं दिखाई दे रहे इस हाथ में उंगलियों की निशान मैच होए नहीं अपने क्रिमिनल डाटा बेस में तो मैच नहीं हुए लेकिन मैंने ये निशान डेली भेजे हैं सेंटरल डाटा बेस महां पर तो हर आम आदमी की उंगलियों के निशान होते हैं शायद किसी से मैच होजए अलो क्या लाश कहाँ बे यही जगे बता ही थे ना उसाथ में नहीं हुआ सर लेके लिए आसपास कोई दिखाई नहीं दे रहा है कमाल जिसाथ में ने फोन किया खुद दिखाया भई सर कहीं उसी ने तो फोन नहीं किया हुम वह तो सकता है लाश यह तो वही आग्मी है जो सिनेमा हॉल में बैग में कटावा हाथ रखने गया था सरवी तो हम सोच रहे थे इसने किसी आखोन कर दिया लेकिन यहाँ पर तो किसी ने इसे ही मार दिया साथ कु मारा हैं बतानी क्या चल रहा था सादमी क दिमाग में सिनेमा हॉल में कटा हुआ हाथ रखने गया और यहाँ पे खोच शिकार हो गया सरो सकता है इसने हाथ काटा ही ना और इस जूर में इसका कोई संबन भी नहीं संबाओन है तो बहुत कुछ है लेकिन पता तभी लगेगा जब हमें इस आदमी के पहचान मालूम होगी इसके जेमें देगा कोई मॉबाइल पर्स वगएरा जी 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 तो कुछ भी नहीं और के चीटर ये देगा ये इस सरफ जाते हैं यहां पे इतना सारा खून पड़ा हुआ है इसका मतलब इस आदमी को यहाँ पे चाकू मारा गया लेकिन सर अगर उसने इस आदमी को यहाँ पे मारा है तो यह यहाँ से वहाँ तक गया कैसे वो चाहता तो उसको यहाँ भी मार सकता था वो सकता है जब खूनी ने इसे चाकू मारा हो किसी ने इसकी चीक सुनी कैसे नहीं, एक काम का, तुरह यहां असपास जितने भी लोग रहते हैं, सब को बुलाओ, इक हंटा करो, हम सच कह रहे हैं साब, हमने ना कुछ देखा, ना कुछ सुना, पक्वास कर रहे हैं तुम, एक आदमी का खोन हो गया, तलब तलब के मर गया और किसी ने कुछ देखा नहीं है, नहीं कुछ सुना, ऐसा कैसे हो सकता है, हैं? तुम, इदर ओ, इदर ओ, क्या बात है, कुछ कहना चाहते हो? नहीं साब, तो फिर पसीने को निकल ले हैं? साब, गर्मी बहुत है, इसलिए, गर्मी बहुत है, बारी शोचो की है, मौसम ठंडा है, तुम्हें पसीना निकल ला रहे है, तेखो, जो कुछ जानते हो, चुप साब, बता दो, तुम इने फौन किया ता, ना? ना साब, तो फिर भागी क्यों? यहां पर रहना चाहिया ता ना? साब, मैं डर गया था, मैंने सौचा फोन करके मने कोई गल्ती कर दी, वैस सी एडी के लफ़ड़ में नहीं पढ़ना चाहता था, साब, साब से रखो को फोन तेरा भांड़ना बहुत जल्दी पुरी दुनिया के सामने फूटने वाला है। क्या करेगा? क्या करेगा? भार तूँगा तुझे! इस तरह बहले कि C.I.D. मुश्टक पांचे खत्म कर तुझे! अरे! क्या कर रहे हो? अरे! अरे! रुको! अरे! अरे! भाही साब! रे! क्या हुआ? बुके भाही साब आप ये अम्पिलेंग दुलातो हो मैं! ये तो मर गया! अब क्या करूँ मैं? अस आदमी ने बाए हांसे चाको मारा था? आज साब! सरगे हो आदमी जिन्दा तो नहीं है? जिसका कटा हुआ हाथ हमें थेटर मेरा था बाद में उसने इस आदमी का खून कर दिया हो! ये तो तब ही पता चलेगा जब आदमी हमें मिलेगा! अलो? ओके, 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 थैंकिए बेरी मिच! उस आदमी का पता चल गया है! वह एक बिजनेसमेन है और उसका नाम सौरब है! जी, कहिए? किसे मिलना है आप लोगों? सौरब जी का घर ये ये ना? जी हाँ! सुनील, कौन है? मेडम ये लोग? CID से. CID से? जी, देखिए हमें एक आदमी का कटा हुआ हाथ मिला है! क्या? कटा हुआ हाथ? जी, और वो हाथ आपके पती सौरब का है! ये क्या कह रहे है आप? आपको जरूर कोई गलत फहमी हुई है! नहीं माम, हमें कोई गलत फहमी नहीं हुई! उस कटेवे हाथ के उंगलियों के निशान, आपके बदे सौरब के उंगलियों के निशान के साथ मैच होते हैं! ये कैसे हो सकता है? एक मिन ठुकिए, मैं सौरब को बलाती हूँ! सौरब? क्या हो अरिमा? कि ये C.I.D. वाले हैं C.I.D.? और इनका कहना है कि इन्हें कटा हुआ हाथ मिला है, जिस पे आपके उंगलियों के निशान है! अरर्ष नrieढ़ी हैं! मेरे हाथओं को कुछ निशान होा हुआ सौरबबट ए सौरबक इस था इसे हो सकता है हमें जो कटा हुआ हाथ मिला था उसके उंगलियों के निशान और इनके हाथों के उंगलियों की निशान मैच किसे हो सकते है! बई तो दो अलग अलग लोगों के उले के निशान एक जैसे कैसे हो सकते हैं ये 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 आप लोग क्या कह रहे हैं मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा है सौरफ जी अब प्लीज हमारे साथ हमारे सी आडी के फोरिंसिक लैब चलिए हम आपके उगलियों के निशान चेक करना चाहते हैं आजीब मुसीबत है आप देख सकते हैं कि मेरे हाथों को कुछ नहीं हुआ फिर मेरे फिंगर प्रिंच लेने का क्या मतलब फिर भी प्लीज आप हमारी मदद कीजी हम ये पता लगाना चाहते है कि वो घटा हुआ हाथ है किसका और उसके उगलियों के निशान आपकी उगलियों के निशान के साथ कैसे मैच होते हैं क्यों मैच होते हैं और कितना वक्त लगेगा? दो मिनट, अभी DNA रिपोर्ट आ रही है? प्लीज ठोड़ा जल्दी कीजिए, मेरी एक बहुत ही ज़रूरी मीटिंग है, होंग कॉई डेलिगेट्स आए हैं, आप तो जानते हैं वो लोग ताइम के कितने पक्के हैं? सौरब जी, आप चिंता मत कीजिए, आप अपनी मीटिंग के लिए सही वक्त पर पहुँच जाएंगे, समझे? सिर्फ इतना बताएए क्या आप इस आदमी को जानते हैं? नहीं सर, कौन है ये आदमी? ये वही आदमी हैं, जिसने ये अकटा हुआ हाथ ठेटर में छोड़ दिया थै ओ माइगाड! क्या हो अशालन के? वह उस ये डिया ने रिपोर्ट का मेर आगया है आप इसके लिए चौँके क्योंकि आपको पता चल गया कि ये हाथ बेरा नहीं है, करेक्ट? बहाई साब, मैं इसलिए चौँका कि मुझे पता चल गया कि ये हाथ है तो आप ही का क्या? और सिर्फ वो हाथ ही रहीं इसके फिंगर पिंट्रिंट्स और उसकी डियन ए रिपोर्ट ये भी आप इसे मैच करती है क्या? ये ये आप क्या कह रहे हैं? देखे, मेरे दोनों हाथ सही सलामत है ये देखे, आपके सामने है इंगे से कोई भी हाथ आपको नकली लगदा है? नहीं, मानता हूँ मानता हूँ कि ये दोनों हाथ आपके सही सलामत हैं ये दोनों हाथ नकली नहीं है लेकिन जैसे ये बात सही है, वैसे ही वो भी बात सही है, कि वो जो हाथ है, वो भी आपी का है. इसका मतलब मेरे तीन-तीन हाथ गोए. देखिए, मेरे पास आपके बातों के लिए टाइम नहीं है. प्लीज, मुझे देर हो रही अपनी मीटिंग के लिए. तो प्लीज, एक्स्क्यूज मी, क्या मैं जा सकता हूँ? अब जा सकते, लेकिन अगर ज़रूरत पड़े तो हम आपको फिर से बुला लेंगे, ठीक है? ठीक है. जाई या, थैंक यू. टॉक सर, अब ये क्या चक्कर है? किसी इंसान के छे उंगलिया होती है, ये तुमने देखाया. तो किसी इंसान के तीन-तीन हाथ? हाँ यार, दया, बात मेरे भी समझ में नियारी का आखिर ये चक्कर क्या है? लेकिन, डियेने की रिपोर्ट तो गलत नहीं हो सकती. अब कैसे हाथ तो इसी सौरफ का है, अब कैसे है ये नहीं पता चल पाया है? यार, दिमाग खराब कर देता है तो सौरम के यार, तेरे पास इस उमिद चाहते है कि तू कोई तो सुराग देगा जिसके वज़े से हम केस को आगे लेग जा सकते हैं, लेकिन नहीं, दिमाग गुमाने के अलाव, और कुछ खरता ही नहीं है तू. अरे बाबा, नाराज क्यों होते हो, देता हूँ, सुराग भी देता हूँ, और इस बार ऐसा सुराग दूँगा है कि तुम मुझे मोती चूर के लड्डू खिलाओ गए, उड़ो, एक लिए, ये देखू, क्या ही है, मेमरी चिप, जी यहाँ, ये मेमरी चिप पता है मुझ आदमी के कंदे पे से, ओ, ये आदमी कंदे पे इस चिप को चुपा के कूँ उना है, मतलब इस चिप में कोई गहरा राज चुपा हूआ है, फिलकुल, और क्या गहरा राज चुपा हूआ है, ये हम इस चिप को कम्पुटर में लगा के देखते हैं, आई यह बास, जतिन कुमार, हेमन्त, दिवेनलु, सुशेल, चिराण, यह तो शेहर के बड़े बिजनेसमेन है? हाँ सर, पर वो देखो, लिफ्ट के सब से मीचे सवरप का नाम भी लिखा हुआ है हाँ, मगर सर, यह मरा हुआ आदमी चिप में इन सारे बिजनेसमेन के नाम लिखे के बूम रहा हुए? दया, जरूर इस मरे हुए आदमे का इन बिजनेसमेन के साथ कोई न कोई कनेक्शन है, पर क्या, क्या होगा कनेक्शन? सर, सभी नामों के आगे नमबर्स लिखे हुए, बड़े अजीब लग रहे हैं, यह किस चीज के नमबर हो सकते हैं, हाँ, है तो बड़े अजीब नमबर, लगता है यह किसी खुफिया बैंक अकॉन की नमबर्स हैं, किसी विदेशी बैंक की, आसर, इस आदमी ने इन सारे के डाले धंदे का भांडा फोर्ड करने की सोची होगी, और इसलिए मारा गया, मरसर अगर ऐसा है तो फिर इस सावरो ने इस आदमी को पैचाना क्यों नहीं, पिर मैंक अकाउंट नमबर्स भी, और फिर यह हाथ, यह कटा हुआ हुआ हाथ, जो सावरो का है भी, जो सावरो और नहीं भी, अनिकल, बैंक वगरे में पता किया यह इन नमबर्स के बारे में, किसी भी बैंक के अकाउंट नमबस नहीं है, आचा आप इंटरनाशनल बैंक के भी नहीं है, ठीक है, अगर कोई जानकारी मिलती है तो हमें तुरंत इंपॉम कर देना, सर, उस लिष्ट में जितने भी बिद्नेसमर के नाम है, मैं एक एक के घर से हो किया रहा हूँ, अचा, तो कुछ पता चला है, उनके नाम के आगे जो नमबस है, उनका रास क्या है, नहीं सर, इसी बात की तो हैरानी है मुझे, उन में से कोई यह नहीं जानता कि उनके नाम के आगे, वो नमबर क सर, मैं सौरब के घर से आ रहा हूँ, सौरब के ड्राइवर ने एक खास बात बताई, क्या खास बात? यही कि वो हर सोमवार को सीडी के हॉस्पिटल चाता है, हर सोमवार को सीडी के हॉस्पिटल? कि उसका कोई रिष्चिदारी या दोस्द भरती है का इस हॉस्पिल में? न हम्... अब ये तो सीडी के हस्पिली जाने के बाद ही पता चले गा हाँ हाँ, ठीग डॉक्टर सुमित जी हाँ, आप लोग कॉन? जी हम लोग C.I.D. से C.I.D. से? जी हाँ, C.I.D. जी हाँ, C.I.D. बाहर रिसेप्शन पे पता चला के कि बिजनेसमेन सौरब का इलाज आप ही करते हैं? जी हाँ, लेकिन इस इलाज का C.I.D. से कहले ना देना? टॉक्टर सुमित हमें एक लाश मेली है, एक खुन हुआ है और खुनी को डुड़ने में हमें आपकी मदद चाहिए मैं आप लोगों भी कैसी मदद कर सकता हूँ? हमारे कुछ सवालों का चवाब देकर जी, पूछी? आप सौरब जी का इलाज कर रहे है ना? क्या बिमारी है उनको? उनका बाया हाथ ग्यांगरीन से ग्रस्त है ग्यांगरीन? इस बिमारी में मरीज के हाथ के अंदर एक ऐसा बैक्टिरिया पैदा हो जाता है जो हाथ को धीरी-धीरी खोखला कर देता है और जब इस बैक्टिरिया की शक्ति हद से ज्यादा बढ़ जाती है तो हाथ को शरीर से काट कर अलग करना पड़ता है ताकि ये बिमारी शरीर की किसी दूसरे भाग में न पहल सके मतलब सौरब जी की बीमारी इतनी बड़ी नहीं है कि उनका हाथ काटना पड़े है हाँ, मगर ये बिमारी बहुत तेजी से फैल रही है अगले 6-8 महिनों में उनका हाथ काटना पड़ेगा छेट महिनों में हाथ काटना पड़ेगा तो इसी लिए उन्होंने अपने घरवानों से ये बात चुपा के रखी है अपनी बीमारी के बारे में हाँ वो नहीं चाहते थे कि बेवजय इसब जानकर उनके घरवाले परिशान हो सर आपके साइन चाहिए थे सर यार तु फिर आ गया तो मिलसोंने स्वाले भी बहुत परिशान करते हो जितना ओटोग्राफ किसी एक्टर को नहीं देना पड़ता है उतना सिगिंजर तो हम आम आदमी से ले लेते हो सर आप कौन से किसी सेलिब्रेटी से कम है तुम लोगों भी वजय से ही मार्केट में मक्खन का भाव बढ़ गया है स्कीज में सर आप दो मिनट रुकिये मैं भी आता हूं जी चलो सर आप जी का बाया हाथ कटने वाला है छे आठ महिनों में और हमें मिला है एक दूसरा बिल्कुल वैसा ही बाया हाथ जिसका डियने मैच होता है सर आप के डियने के साथ मतलब सर आप जी ने पहले से ही इंतदाम करके रखा है नए हाथ का अलो, हाँ, क्या? लेकिए आप घपराइए मत, हम लोग पहुंचते है, सर, सौरब की पतनी रीमा का फोन था, सौरब को गर से गुंडे उठा ले गए रीमा जी, सर आप लोगोने आने में बहुत देर कर दी, वो गुंडे सौरब को लेके चले गए क्या आपने उने देखा? पहचान दिये आप उने? नहीं, सौरब जी को सही सलामत गर वापस लएकर राएंगे सर, बस अब आपका हिसारा, बचा दीजी उने, देखे उने कुछ होना जाए तुम कहा थे जब हमला हुआ? सर मैं उस समय मार्कट गया था, जब वहां से आया तो यहां पर सब कुछ होँआ चुका था सरी माजी, आपको किसी पे शक है? कौन कर सकता है यह का? किसी के साथ उनकी कोई दुश्मन नहीं थी? जी नहीं, उनकी किसी के साथ कोई दुश्मन ही नहीं थी मुझे बहुत डर लग रहा है, उने कुछ होना जाए अब घबराये मत, हम सौरब जी को कुछ नहीं होने देंगे इरे माजी, ज़र याद करके बताईए क्या वो किडनापर राफस में कुछ बाते कर रहे थे और अगर कर रहे थे तो क्या आपने कुछ सुना शायद कोई बात जिससे हमें मदद हो सके उन तक पहुँचने के लिए याद करके बताईए सर्थ, वो गुंडे तो कुछ नहीं कह रहे थे लेकिन मैंने सौरब के मुझसे सुना था कि वो कह रहे थे, उन्हें कोई इलाज नहीं करवाना है उन्हें छोड़ दो कोई इलाज नहीं करवाना? हाँ, मुझे यही बात तो समझ में नहीं आ रही है जब सौरब को कोई बीमारी ही नहीं थी तो वो किसी इसका इलाज करवाना चाहते? रिवाजी, हमें पता है सौरब किस इलाज के बारे में बात कर रहे थे क्या मतलब? समझ में नहीं आता आपको बताएं या नहीं सौरब जी के बाएं हाथ में गैंग्रीन हुआ है वो हाथ अब धीरे-धीरे सडने लगा है क्या? सौर ये केस तो दलदल की तरह धसता ही चला जा रहा है जब हम सौरब के तीसरे हाथ के रास तक पहुंचे तो किसी ने सौरब को ये अगवा कर लिया मुझे लगता सर ये हमें कुछ बता सकता था जिससे खूनी तकलीफ में आ जाता लो बस पता चल गया बस पता चल गया कि ये हाथ इतना धीरे-धीरे क्यों सड़ रहा था क्यों सड़ रहा था सर? बस इस हाथ को एडिन गुडाल नाम के केमिकल में डुबो करके रखा गया था एडिन गुडाल? है क्या ये? बस ये एक ऐसा केमिकल है जो ना सिर्थ इनसान की चमड़ी को बलकि उसके भीतर के अंगों को उसकी नसों को भी ठीक वैसे ही समाल करके रखता है जैसा उसे डुबोने के वक्त था इसका मतलब है डॉक्टर साब ये बताना मुश्किल है के ये हाथ कितने समय से इसके मिकल में रखा गया था बिल्कुल दया छे दिन, छे हफते, छे महीने, छे साल कुछ भी नहीं कह सकते कुछ कहें नहीं साब फिर दिमाख खराप कर दिया यार सालून की यार तिरे पस कोई तो जवाब होना चाहिए ना है, जवाब है, लेकिन इस बात का जवाब मैं नहीं दूगा इस बात का जवाब हमें तात्याना मचली देगी तात्याना मचली? अब क्या मचली जवाब देगी सालून के साब? ने यार फेड़ी मचली कभी जवाब देती है क्या आरे तो आप ही ने कहा नब मेरा कहने का मतलब यह है कि इस बात का जवाब तात्याना मचली में है तो से फिर जेर किस बात की बताईए बस तात्याना मचली एक बहुत खास किस्म की डिश होती है और मुझे इस आदमी के पेट में इस मचली के अंश मेले तो इसका मतलब है इस आदमी ने मरने से पहले ये तातियाना मचली खाई थी मिलकुल और वो भी मस्टर्ड सॉस के साथ और जहां तक मेरी जानकारी है इस शहर में इस तरीके के डिश बहुत ही कम रेस्टोरेंश में मिलती है तो और में पता लगाना पड़ेगा इस शहर में इसे कितने होखले जहां पर ये तातियाना मचली मिलती है ए ये आदमी के आपकी रेस्टारंट में आया था? जी नहीं पांग कुछ पता चाना? नहीं सर, कुछ पता नहीं चाना कुछ पता चाना अच्छा अच्छा वो सामने रेश्टोरंटे उसमें देखते है Excuse me आये आये सार अब अच्छे मोकी पर आयोगा सार आज हमारे रेश्टोरंट के पांत साल पुरे होगे सार इसलिए आज यहां पे हर बिश पे 30% डिसकाउंट है सार अरे वाग यह तो बड़ी अच्छी बात है वोटल की वर्षगांड आपको बहुत-बहुत मुबारत शुकुरिया कहिए सार क्या खाना पसंद करेंगे आप जी हमें तातियाना मचली खाने है मिलेगी? मिलती है सर बल्कि वो हमरे रेस्टारंट की खातिया जैसा सर मैं दावे के साब कहांदाँ कि पूरे शहर में हमसे अच्छा तातियाना मचली कोई ने बना पसा फिर तो आपने इन भाई साब को ज़रू देखाओगा आपकी रेस्टारंट में आपके हां के स्वादिश तातियाना मचली खाते हुए हाँ मैंडम ये भाई साब अकसर हमेरे रेस्टारंट में आती जाते रहते हैं अच्छा अपके दोस्ते क्या है हाँ हाँ ये ऐसे ही समझ लिजे पर एक डिक्कत हो गई है डिक्कत? कैसी डिक्कत साथ? अच्छली हम लोग दूसरे शेयर से हाई हैं तो अपने दोस्त को सर्प्राइज देना चाहते थे पर ये इनका अड्रिस ही खो गया पता खो गया? हाँ जी उनके मुझ से आपकी रेस्टोराण का नाम कहीं बार सुना था तो सोचा तुक्का मार लेके शायद आपकी हां से पता मिल जाया है जी जी मिस्टर अंगद हमरे रेस्टोराण से अकसर होम डिलिवरी मंगवाते है चा चा उनका नाम अंगद है कुछ कहा अपने? अरे ने ये ये क्या कहेगा काफी दिनों से अंगद से मिला नहीं है ना तो कुछ भी बोलता है अचा चा अरे मैश? जी सर अपने कॉंपुटर से मिस्टर अंगद का पता निकाल के देना सर को वे जबवाता खोलने है खोलो बिल्पुटर फॉष्टर फॉष्टर कर तो काली गवी ने गर्मी इखो दरह अरे जीस बिल्पुटर ने जीस आप आप यहां पे बुक्स पड़ी हुई है और वो भी साइन्स की यूमन बोडी ही यह ने रेप्लिकेशन स्टांड़ूट फाक्ट्स यह अंगत भी वो हाथ ता अउडिटोरियम की स्टांड़ूट फाक्ट्स स्टांड़ूट फाक्ट्स शर्वप के लिए तो नहीं कि अंगत रिसर्च कर रहा था ट्लोनिंग पर शरीर के अंग बनाने पर अशर यह जब इन सब को देख के तो ऐसी लफता है सचेन जरूर इस अंगत के खून का राज इस रिसर्च से संबंदित है कोई न कोई कनिशन जरूर है अंगत के खून का कर को अच्छी तरसे चान वरो टूंडो कुछ न कुछ तो सुराग जरूर मिलेगा सर आप रिडिक कुछ मिला यह देखिये कार्ड होल्डर कार्ड होल्डर इस पेंटिंग के पीछे था यह मत्ली का कार्ड है यह कोई मामूली कार्ड नहीं लगता मामूली तो नहीं है फ्रेडी यह कोई खास कार्ड है किसी खास चीज का कार्ड और इसलिए तो इतना छुपा के रखा इसे इस पेंटिंग के पीछे अरी आदमी इस कार्ट का इस्तमाल किस चीज के लिए करता होगा कोई तो चीज है इस घर में शायद कोई अलमारी कोई दर्वाजा कोई ड्रॉर जो खुलता है इस कार्ट से डूंडो घर को अची तरह से देखो है कोई ऐसी जगह जहां पर एक सुचेन अगर घर में नहीं तो फिर बाहर जरूर है बाहर जरूर है यह अंगद जरूर बार बाहर बाहर जाता था किसी ऐसे जगह जहां पर इस कार्ट से कोई बंदर्वाजा खुलता है कोई ऐसा दर्वाजा जिसके पीछे इस केस का राज चुपा है सर पड़ोसे नहीं हमें बताय था ना कि खुद की गाड़ी होने के बावजुद भी अंगद आने जाने के लिए रिक्षा के इस्तेमाल करता था तो रिक्षा स्टैंड पे जाकर अच्छी तरह से पूछताज करो बता लगाओ ये अंगद जाता कहां था आपको अर्टो में बिठा जाता पसंदी है टेक्सी में अच्छी तो है कभी-कभी मुझे लगता है कि बैभी एक और तो खरीद में आने जाने के लिए कहीं रास्ते में किसी ने रोग लिया तो यहां वहां ले जाने के लिए फिर तो ब्यूरो में पहुंचने में तेर हो जाईगी और आप तो जानते ACP साब मुझे तो है कहीं साब कहीं साब कहां जाएंगे जाना कहीं नहीं है बस हम लोग C.I.D. से C.I.D. से ये इस फोटो को ध्यान से देख लो क्या एए साबी को तुमने अपने आपो में बिठा के खोड़ा है नहीं साब हमारी ऐसी किस्मत कहां कि हम इनको छोड़ें यह हमारी आपो में जाएं यह मतलब साब यह तो सिर्फ और sirf पप्पू की ओर एटो में जाते अचे ये पफू को आटो में बठा के लेके कहां जाता है साहप ये तो पफू ही जाने कहां रेता ये पफू और में माप कर दो साहप, अभी आगे से नहीं होगा क्या माप कर दो? तुभी हो पफू? हाँ साभ बापोली पफू है और आगे भी आप उनका नाम बदलने कोई रादा ली है अगला मदाख को समझ के करना, हख ना फुल जाएगा तू हम लोग प्याडी है समझे प्याडी? जी हाँ ये आदमी हमेशा तुम्हारी रिक्षा में जाता था था ना? जी हाँ, ये तो अंदच साब की फोटू है अब ये बताओ कि ये आदमी तुम्हारी रिक्षा में बैठके कहा जाता था? अब क्या बताओ साब? जहां मूर होता था वहाँ चले जाते थे कई फिलम देखने तो कई किसी और जगह है अरे लेकिन को ही तो ऐसी खास जगह होगी? यहां यह जाता था अक्षा है? हाँ साब, एक जगह तो है कौंती जगह? महिमा क्लीनिक महिमा क्लीनिक? जी हाँ साब कहा प यह महिमा क्लीनिक? अजर ये खेखने क्लीनिक है या खंडर? इससे देख के ऐसा लगता है, जैसे महिनों से यहाँ पे कोई आया है नहीं. ऐसे कैसे हो सकता है, सचिन, रिक्षावाला तो कह रहा था कि अंगत हर रोज यहाँ पर आता है. सर अगर वो यहाँ पर रूज आता है, तब थो यहाँ आपर साफ सभाइ करवानी चैहें. इतनी गंदगी में वो काम कैसे कर सकता है। वही तो, वही तो बड़ी अजीब बात है। नई सर्, इतनी अजीब बात भी नहीं है। क्या मतलब दे है। सर्शायद यह उजड़ावा क्लिनिक दुनिया को दिखाने के लिए है। इस कुफीया दर्वाज़ के उस तरफ शाहिद इस क्लिनिक का असली चयरह है। कुफीया दर्वाज़? हाँ और इस कुफीया दर्वाज़ा, तो समदे खुछता हो का जो हमें अंगत के घर से मिला था। निकिल, काट दू सुँ देखो जरा देया तो इसका स्लोट होना चाहिए फिर तो तो निकिल सिर्ण जर्मार्य ठीक से लगां तो जर्ण तो स्व क्या है? सिर्ण अलग दिखने वाली इस जगह में इस तरह का लड़ बनाया हुआ है टीर युकावद बिलकुल ठीन है सिर्ण नेवर ज्याज़बूक, बाइज काव़ और किसी इंसान को उसके कपड़ों से मत परखो ओ नो सर, ये रिखे माई कॉड़, पहले कटा हुआ हाथ, अब कटी हुई टांग सिर्फ कटी हुई टांग नहीं सर, शरीर के और भी कई हैं इकटे वे अंकड़े हैं आपर क्या चल रहा है, यहांपर समझ में नहीं आ रहा हुई यह है सारा चक्कत क्या हो सर, यह देखो, यह सारे जो नाम है ना इस लिस्ट में और यह नंबर्स यह पूरी की पूरी लिस्ट बिलकुल वही है, जो में उस मेमरी चिप में से मिली थी, वही लिस्ट ही है इसका मतलब जो बिजनसमेन के नाम के आगे, जो नमबर्स लिखे थे वो नमबर्स आ सचेन, वो नमबर्स, कोई खुफिया अकाउंट नहीं बैंक के बलकि यह सारे अलग-अलग शरीर के अंगों के नमबर्स हैं यह देखे, अरे कंटेनर पर वो नमबर्स लिखा हुआ है बिलकुल वही नमबर्स, वही नमबर्स सर जिस तरह से सवरो को नए हाथ की जुरुत थी उसी तरह इस लिश्ट में जितने भी बिजनसमेने उन सब को किसने किसी बिमारी के वज़े से नए शरीर के अंकि जुरुत होगी यह लगता है सर यहां पर गैर कानों निब्यापार चल रहा था उसका हाँ दया और इस सवरो का हाथ यही से यही से बाहर ले जाया गया होगा अगर यही से हाथ ले जा गया है तो फिर उसका खाली कंटेनर भी यही पर होना चाहिए निखिल, देखो जड़ा सर, यह रहो खाली कंटेनर यह देखो लेकिन एक बात समझ भी नहीं आ रहे है कि अंगद ने वो हाथ अड़िटोरियम में सीथ के नीचे क्यो रखा एक और दो दो लाशे दो दो लाशे पल्टो जड़ा अजीब मुसीबत है सर, यह तो सारव है हाँ सर, लेकिन यह तो अपने लिए हाथ खरीदने आया था इसे भला कोई क्यो मारेगा उसी हाथ की वज़े से मार डाला है सौरव को उसी हाथ की वज़े से जो भी यह सब कर रहे है न हो समझ गए कि सौरव की वज़े से हम उन तक पहुचने वाले हैं सौरव को दोनने यहां कभी भी पोहुच सकते हैं इसलिए हमें इसी वक्त अपना सारा सामान बांग के निकलना होगा अगर बस यहागे तो तो मार डाले ऑके को कोई भी यहां से बच के निकलना नहीं चाहिए पर boss, हम अपना सारा सामान लेकर जाएगे कहा? उसकी फिकर तू मत करो! बड़े boss ने नेया इडा तलाश कर लिया है ब आप यह बस, Boss का इंतिजार करनाए है Boss यहां सब ठीक है जा? हां boss, हम अपना सारा सामान लेकर निकल लही ही हुआले धी वैसे बॉस, यह सारा सामान हम लेकर जाएंगे का? और अगला अगला दा? अठाव से. बॉके बॉस. हमें यहां से जल से जल अपना सामान लेकर निकलना होगा. चलो, जलती से अपना सामान समेठो. एक, तुर अपनी जगे से ने लेगा. आपके साइन चाहिए थे से. सिहरी, तुम लोग यहां कहसे पहुंचेंगे? जर्म को पहचानने की हमारी पुरानी आदत है. और अगर गैर कांदों ने काम हो रहा हो, तो हम बिन बुलाय पहुच जाते हैं. पैसे आप लोगों ने तीन-तीम खुन किये. तीन हैं, साथ, अब तुम चारों लोग भी गए काम से. एए, अब है साथ जनम लेने पड़ेंगे. हम इसे किसी एक को भी मारने का सोचने के लिए समझे है. चला गोली, चला! अपने बापों का पुरा हिसाब नहीं देगा हमें? मुझे अपने काम में कोई बुरा ही नजर नहीं आती. तीन लोगों के बास हाथ नहीं होते, उन्हें हाथ देते थे. इनके पास पैर नहीं होते थे, उन्हें पैर देते थे. जिनके किड़नी फेल हो जाती तो उने किड़नी जिनका लीवर कराब हो जाता दो उने लीवर आप भी बताएए कि अपंग लोगों की जिंदगी को बेहतर बनाना को जुरम है कि तुम अपंग लोगों के शरीड को नए अंग देने के लिए, दूसरे लोगों के हाथ-पेर काट लेते हो, एक हागा इंसाफ है? हम किसी के हाथ पैर नहीं कारते थे बल्कि विग्यानिक तरीके से हम हाथ पैर हुगाते थे उनका क्लोन बनाते थे इसलिए तो शौरब के नहीं हाथ कर डियाइन उसके साथ मैच करता था मगर गयर कानूनी है यह इलाज समझे है गयर कानूनी ना सिर्फ हमारे देश में बल्कि पूरी दुनिया में इसलिए तो यह काम में चोरेशुपकी किया करता था पहले मैं इंशोरेंस एजेंट बना ताके मैं बीमार आमीर लोगों को डून सकों जो मुझे एक एक एंग के ल अंगत के अंदर का लालत जाग उटा अंगत सब ठीक चल रहा है ना आँ बॉस सब ठीक ठाक चल रहा है वेरी गड़ लगे रहो देखना एक दिन में अपने इस घैर कानूनी इलाज के दंपर पैसो का बहुत बड़ा महल खड़ा कर लूंगा वा अपने लिए पैसो का महल और हमारी लिए जोपड़ी लेकिन यह तो बहुत ना इंसा भी ना मतलब मतलब यह कि अब हमें आपके पहके हो चुकले नहीं चाहिए पार्टनर्शिप चाहिए हमें और वह पूरी पचास-पचास की साजेदारी हो तो तुम्हें साजेदारी चाहिए हरे ऐसा बोलना था प्रीकर मेरी ने क्लीन भाल के अब देख अंतर उनके रहा यह स्मृटरर ऑल हो सता है था जो अधार मेरे पार्टनर that बहुत्टने तरफ सकर्टनर बहुनत खर्र fragrance Ah बोल अंगत, तुझे भी पार्टनर्शिप चाहिए, यह जितना मिल रहा उसमें खुशा दो अरे यह क्या किया तुमने, रभी का खुन कर दिया तुमने, मैं तुमें छोड़ूंगा नी, पुरी दुनिया के सामने तुम्हारा भांडा फोड़ दूगा मैं और इसलिए अंगत ने वहाथ उस आउडिटोरियम के सीट के नीचे चुपा दिया, ताकि तुम्हारी यह पाप की लंका बस्वसात हो जाए जब सौरब को यह पता चला कि उसका नया हाथ आप लोगों के हाथ में लग चुका है तो वो मुझे तंकाने लगा, तो सेलिए मुझे उससे भी उने रास्ते से अटाना पड़ा एक तरफ अपंग लोगों के लिए नए हंग बनाने की बात करते हो और दूसरे तरफ तीन तीन लोगों की जान लेते हो तुम्हे तो फासी ही होगी, फासी